Dear students, आपके अपने यूट्यूब चैनल KartiK Classes पर आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। शेखावाटी मिशन 100 के तहत आज का जो अपना टॉपिक है वो है सिंथेसिस। इससे पहले अपने दो जो वीडियो आपने देखे थे उसमें आपने मोटे तौर पर काफ़ी सिलेबस को कवर कर लिया था। अब जो आगे का सिलेबस है वो अपन आगे देखते हैं। आज का अपना टॉपिक है वो सिंथेसिस। जो आपकी एग्ज़ाम होगी उसमें क्वेश्चन नंबर 7 होगा, वो सिंथेसिस से रिलेटेड होगा और ये 2 मार्क्स का होगा। इस अध्याय के अंतर्गत दो या दो से अधिक सिंपल सेंटेंसेज को मिलाकर एक नया वाक्य बनाया जाता है। इसका मतलब है कि सिंथेसिस में दो सेंटेंस को मिलाकर के एक नया वाक्य बनाते हैं। यह नया वाक्य सिंपल, कॉम्प्लेक्स और कंपाउंड में से किसी भी प्रकार का वाक्य होता है। इस विधि को सिंथेसिस कहा जाता है। जैसे यहाँ पे एक एग्जाम्पल दे रखा है, यहाँ देखो दो सेपरेट सेंटेंस दे रखे हैं अलग-अलग, work hard you will pass, तो ये सेपरेट हैं, अलग-अलग हैं। इसके बाद में सिंपल सेंटेंस कैसे होते हैं यहाँ देखने को मिल रहे हैं, by working hard you will pass. इसी को कॉम्प्लेक्स में चेंज करते हैं तो ये होता है if you work hard you will pass, और कंपाउंड में होता है work hard and you will pass. तो सिंथेसिस का अध्ययन अपन तीन विधियों के अंतर्गत करते हैं। पहला है दो या दो से अधिक सिंपल सेंटेंसेज को मिलाकर एक सिंपल सेंटेंस बनाना। दूसरा है दो या दो से अधिक सिंपल सेंटेंसेज को मिलाकर एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाना। और तीसरा है दो या दो से अधिक सिंपल सेंटेंसेज को मिलाकर एक कंपाउंड सेंटेंस बनाना। तो अपन आगे चलते हैं। To combine simple sentences into one simple sentence. तो इसमें जो रूल्स हैं वो यहाँ दे रखे हैं कि पार्टिसिपल का यूज करके अपन कैसे दो सिंपल सेंटेंसेज को एक सिंपल सेंटेंस में बदलते हैं। तो ये आपको पढ़ लेने हैं। पार्टिसिपल के जो टाइप्स हैं वो यहाँ दे रखे हैं, प्रेजेंट पार्टिसिपल, दूसरा पास्ट पार्टिसिपल और तीसरा परफेक्ट पार्टिसिपल। सबसे पहले प्रेजेंट पार्टिसिपल के द्वारा कैसे जोड़ते हैं वो यहाँ दे रखा है। उसके बाद में पास्ट पार्टिसिपल, कुछ क्वेश्चन यहाँ पे दे रखे हैं, इन सारे क्वेश्चंस के आंसर भी यहाँ दे रखे हैं, इनको आपको लर्न करना है।
फिर जिरंड का प्रयोग करके कैसे यूज करते हैं, दो सेंटेंस को जोड़ते हैं, वो भी यहाँ दे रखा है। इसके एग्जाम्पल भी आपको पढ़ने हैं। उसके बाद कंजक्शन एंड का यूज करके कैसे जोड़ते हैं वो भी यहाँ दे रखे हैं। इसके बाद में कुछ और क्वेश्चंस दे रखे हैं और उनके आंसर भी यहाँ दे रखे हैं, तो इन सबको आपको लर्न करना है। प्रेपोजिशन का प्रयोग करके कैसे जोड़ते हैं वो भी यहाँ दे रखा है। इन सारे क्वेश्चंस को आपको हल करना है और उसके बाद इनके आंसर से मिलान करना है। फ्रेज इन अपोजिशन का प्रयोग करके कैसे यूज करते हैं वो भी यहाँ दे रखा है। इसके बाद में इन क्वेश्चंस के आंसर भी यहाँ दे रखे हैं। अब यहाँ पे सिंपल सेंटेंसेस को मिला करके कॉम्प्लेक्स सेंटेंस कैसे बनाते हैं वो यहाँ दे रखे हैं। सबसे पहले नाउन क्लोज का प्रयोग करके कैसे बनाते हैं उसके एग्जाम्पल यहाँ दे रखे हैं। उसके बाद में एडजेक्टिव क्लोज का प्रयोग करके कैसे बनाते हैं वो भी यहाँ दे रखे हैं। इसके बाद में एडवर्ब क्लोज का प्रयोग करके कैसे बनाते हैं, कैसे सेंटेंसेस को जोड़ते हैं। अब यहाँ पे सिंपल सेंटेंस को कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में कैसे चेंज करते हैं उसके कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं और यहाँ जो क्वेश्चंस दे रखे हैं इनके आंसर भी यहाँ दे रखे हैं, इनको आपको रीड करना है। इसके बाद में कंपाउंड सेंटेंस कैसे बनाते हैं उसके भी यहाँ एग्जाम्पल दे रखे हैं। अब अपन देखते हैं कि आपकी जो प्रीवियस एग्जाम हुए हैं बोर्ड के जो भी, तो उसमें किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे गए हैं।
बहुत ही महत्वपूर्ण ये क्वेश्चंस हैं और इनके आंसर भी यहाँ दे रखे हैं, तो आपको ये लर्न कर लेने। उसके बाद में जो अपना अगला टॉपिक होता है, क्वेश्चन नंबर जो एट पूछा जाता है वो टू मार्क्स का होता है और वो है conjunction. The words which are use to join two words और two sentences are called conjunctions. वे शब्द जो दो वाक्यों या दो शब्दों को जोड़ने का कार्य करते हैं वो संयोजक कहलाते हैं। जैसे Naresh and Mukesh are brothers, he is poor but honest. तो उपरोक्त वाक्यों में जो एंड है, पहला जो ये सेंटेंस है Naresh and Mukesh are brothers, इसमें जो एंड है वो है कंजक्शन। इसी प्रकार दूसरा सेंटेंस है उसमें बट है वो क्या है, कंजक्शन। तो इनके जो टाइप्स होते हैं वो होते हैं कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस और सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस। कोऑर्डिनेटिंग में कौन-कौन से आते हैं, इसको भी कोऑर्डिनेट को भी चार भागों में बांटा, बांट रखा है और अलग-अलग सबके टाइप्स यहाँ दे रखे हैं, सबके एग्जाम्पल यहाँ दे रखे हैं, ये आप सबको लर्न कर लेना है। अगला है सबऑर्डिनेटिंग कंजक्शन, वो सारे यहाँ दे रखे हैं as, since, because, if, whether, in case, unless, till, until, after, before, when, while, where, who, whom, whose, which, why, how, that, though, although, as soon as, no sooner than, hardly, scarcely, when, so as, so that, lest, in order to, so long as, etcetera. इस प्रकार इन सबको आपको लर्न कर लेना है। ये सारी जो जानकारी यहाँ दे रखी है वो आपके लिए बहुत ही यूजफुल है। अलग-अलग परिस्थितियों में कौन से कंजक्शन यूज करते हैं वो सारे यहाँ आपको देखने को मिल रहे हैं। फिर यहाँ पे अपन यूज ऑफ कंजक्शन देख पा रहे हैं, तो बोथ एंड का यूज कैसे करते हैं वो यहाँ दे रखा है। उसके बाद में सिर्फ एंड का यूज कैसे करते हैं उसके कुछ एग्जाम्पल यहाँ दे रखे हैं। उसके बाद में नॉट ओनली बट ऑल्सो का यूज कैसे करते हैं उसके भी एग्जाम्पल यहाँ दे रखे हैं। आइदर और का यूज कैसे करते हैं वो यहाँ दे रखे हैं। उसके बाद में नाइदर नोर, उसके बाद में सो दैट, इसके बाद में टू टू, सारे एग्जाम्पल आपको पढ़ने हैं, जो नियम दे रखे हैं उनको लर्न करना है।
एज वेल एज का यूज कैसे करते हैं वो यहाँ देखने को मिल रहा है। उसके बाद में वाइल का यूज कैसे करते हैं, बट का यूज कैसे करते हैं, दाओ ऑल्दो का यूज कैसे करते हैं, but yet still however nevertheless का यूज कैसे करते हैं वो भी यहाँ देखने को मिल रहा है। तो ये सारे बहुत ही महत्वपूर्ण कंजक्शन है और इनके जो एग्जाम्पल हैं वो भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपके लिए। इन सबको आपको अच्छे से पढ़ लेना है, लर्न कर लेना है। These are very important for your exams. अब यहाँ पे कुछ एक्सरसाइज दी गई है, तो इनको आपको अच्छे से इनका सॉल्यूशन करना है। लास्ट में इसके आंसर भी दे रखे हैं यहीं। इनको हल करते समय जो गलतियां हो रही हैं उनमें सुधार करना है। अब यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं। अब कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं, इनको आपको हल करना है। आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं। अब इनको हल करने के बाद नीचे जो आंसर्स आ रहे हैं इनको देख करके आप आपके आंसर का आकलन कर सकते हैं। कुछ यहाँ पे और क्वेश्चंस दे रखे हैं, इनको भी आपको हल करना है। इनके आंसर यहाँ आप देख पा रहे हैं। अब अपन चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि क्वेश्चन नंबर नाइन होगा आपके पेपर का। वो टू मार्क्स का होगा और वो फ्रेजल वर्ब से संबंधित होगा। क्रिया व प्रेपोजिशन मतलब वर्ब और प्रेपोजिशन अथवा एडवर्ब से मिलकर बने शब्दों को क्या कहा जाता है, उनको फ्रेजल वर्ब कहा जाता है। केवल वर्ब का अर्थ ज्ञात होने से वर्ब से बने फ्रेजल वर्ब के अर्थ का अनुमान नहीं लगाया जा सकता है। जैसे गिव अप, गिव का अर्थ है देना, गिव अप में गिव का तो अर्थ है देना तथा अप का अर्थ है ऊपर, परंतु गिव अप का अर्थ क्या होता है, वो होता है छोड़ना।
अब अपन फ्रेजल वर्ब के एग्जाम्पल यहाँ देख पा रहे हैं। वर्ब प्लस प्रीपोजिशन मतलब लुक आफ्टर। लुक क्या है? वर्ब है और प्रीपोजिशन आफ्टर है, तो दोनों को मिलकर लुक आफ्टर क्या बन गया? Phrasal verb. इसी प्रकार वर्ब प्लस एडवर्ब का जो एग्जाम्पल है वो है bring down. Verb plus adverb plus preposition का है पुट अप विद। इस प्रकार फ्रेजल वर्ब का निर्धारण होता है। अब यहाँ पे आपको कुछ महत्वपूर्ण फ्रेजल वर्ब देखने को मिलेंगी। इन सबको आपको इनके जो भी एग्जाम्पल दे रखे हैं उनको लर्न करना है। जैसे ब्रेक अवे का मतलब होता है कैद से छूटकर भाग जाना। The prisoners broke away from the jail. इसी प्रकार ब्रेक डाउन के एग्जाम्पल आपको यहाँ देखने को मिल रहे हैं। ब्रेक इनटू, इन सबको आपको लर्न करना है। ब्रेक आउट, ब्रेक ऑफ, इसके बाद break with, break up, bring about, bring in, bring down. सारे एग्जाम्पल बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए, इन सबको आपको लर्न करना है। इसके बाद bring back, bring to mind, carry out, उसके बाद में carry on, carry off, carry through, carry away, carry over, उसके बाद में come off, come round, come about, come down, come by, come in, come off. तो ये सारे आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये आपको लर्न करने पड़ेंगे और बार-बार आप प्रैक्टिस करोगे तो ही आपको ये लर्न हो पाएंगे, अदरवाइज आप वापस इनको भूल जाओगे। गेट एट, गेट राउंड, अगला है get together, get away, get away with, get by, इसके बाद get on with, get over, get out, put down. ये सारे ही आपके एग्जाम के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। अब यहाँ पे टी से शुरू होने वाले हैं, तो इन सबको लर्न करने के बाद इस टेस्ट एक्सरसाइज को आपको हल करना है। जो 11 यहाँ क्वेश्चंस दे रखे हैं, इनके आंसर यहाँ देखने को मिल रहे हैं। यहाँ कुछ और क्वेश्चंस दे रखे हैं, इनको भी आपको हल करना है। इसके बाद आपके जो पिछली जो एग्ज़ाम हुई है उनमें किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो ये भी आपको देख लेने हैं। इन सब क्वेश्चंस को आपको सॉल्यूशन इनका कर लेना है। अब जो अगला क्वेश्चन है वो क्वेश्चन नंबर 10 आता है आपके 6 मार्क्स का ये आता है। सीन पैसेज होते हैं वो आपकी फ्लेमिंगो जो बुक है उससे, मतलब आपके पढ़े हुए हैं सारे के सारे।
तो ये किस प्रकार से होते हैं इनको भी आपको यहाँ देखना है। सबसे पहले तो आपको इन पैसेज को केयरफुली पढ़ना है, उसके बाद इसमें जो क्वेश्चंस दे रखे हैं इनके आंसर आपको यहाँ द लास्ट लेसन जो आपका पहला चैप्टर है फ्लेमिंगो का, उससे एक पैसेज दिया हुआ है, इसको आपको केयरफुली पढ़ना है। उसके बाद में इसमें जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं इनको आपको हल करना है। ये मल्टीपल ऑप्शन टाइप क्वेश्चंस हैं पहले, तो ये आप आराम से इनको हल कर सकते हो। इनके आंसर यहाँ दे रखे हैं। इसके बाद में दूसरा पैसेज यहाँ देखने को मिल रहा है, इसको भी आपको केयरफुली पढ़ना है। उसके बाद में जो इनके सॉल्यूशन करने हैं। इसमें आप ये देख पा रहे हो कि ज़्यादातर जो क्वेश्चन हैं वो ऑब्जेक्टिव टाइप के पूछे जा रहे हैं, मतलब आपको फोर चॉइस इसमें देखने को मिल रहे हैं, उनमें से आपको सही उत्तर है उसको चुनना है। इसी प्रकार इस चैप्टर से जो तीसरा पैसेज है वो भी आपको देखने को मिल रहा है, इसको भी आपको अच्छे से लर्न करना है, रीड करना है सबसे पहले। उसके बाद इसमें जो क्वेश्चन पूछ रखे हैं इन क्वेश्चन के जो आंसर हैं इस पैसेज से ही आपको ढूंढने हैं और प्रैक्टिस करनी है। बार बार आप प्रैक्टिस करोगे तो आपके क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा सही होने के चांसेस रहेंगे, because practice makes a man perfect. अब जो आपका अगला पैसेज है वो आपको यहाँ देखने को मिल रहा है, इनका सॉल्यूशन भी आपको करना है। उसके बाद में जो लास्ट में जो आंसर दे रखे हैं उनसे मिलाना है आपको। उसके बाद पैसेज नंबर फाइव भी यहाँ दे रखा है। इस पैसेज के जो क्वेश्चन है वो यहाँ देखने को आपको मिल रहे हैं। उसके बाद में इसके आंसर। अगला चैप्टर है लॉस्ट स्प्रिंग, उससे ये पैसेज देखने को मिल रहा है आपको, इसका भी आपको सॉल्यूशन कर लेना है।
इसके आंसर भी आपको यहाँ देखने को मिलते। फिर जो अगला पैसेज है वो भी यहाँ दे रखा है। इसके बाद में पैसेज थ्री, ये सारे पैसेज ही इम्पोर्टेंट हैं आपके लिए। उसके बाद में डीप वाटर वाले चैप्टर से कुछ पैसेज यहाँ देखने को मिलेंगे आपको। इसके क्वेश्चंस यहाँ आपको देखने को मिल रहे हैं। उसके बाद में सेकंड जो पैसेज है इस चैप्टर से वो भी यहाँ देखने को मिल रहा है। अगला पैसेज यहाँ देखने को मिल रहा है, पैसेज नंबर फोर। आपको इनको हल करते समय बहुत ही ज़्यादा सावधानी रखनी है और उस प्रकार से हल करना है जैसे आपकी एग्ज़ाम ही यहाँ चल रही हो। एग्ज़ाम हॉल में जिस प्रकार से आप इनको हल करोगे उसी तरीके से यहाँ आप प्रैक्टिस करोगे तो आपके एग्ज़ाम हॉल में कोई समस्या नहीं आएगी। ये अगला पैसेज यहाँ दे रखा है, इसके क्वेश्चन यहाँ दे रखे हैं। उसके बाद में अगले चैप्टर द रेट ट्रैप से यहाँ पे पैसेज दे रखे हैं। जो जो चैप्टर आपके एग्ज़ाम के लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं उन सबसे पैसेज यहाँ ज़्यादा दे रखे हैं।
अब यहाँ से पैसेज नंबर टू इसी चैप्टर से, पैसेज नंबर थ्री, इसी प्रकार पैसेज नंबर फोर, यहाँ पे फिर इंडिगो चैप्टर से जो पैसेज हैं वो आपको देखने को मिल रहे हैं। इंडिगो चैप्टर से ही दूसरा पैसेज।
यहाँ पे ये जितने भी आपको पैसेज देखने को मिल रहे हैं ये सारे ही बहुत इंपॉर्टेंट है। हो सकता है आपको एग्ज़ाम में इनमें से ही कोई एक मिल जाए। तो इन सबको आपको सॉल्व करना है। इनकी जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे आपके एग्ज़ाम में उतने ही अच्छे नंबर आएँगे। अब अपन अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। जो आपकी एग्ज़ाम में क्वेश्चन नंबर इलेवन होगा वो फोर मार्क्स का होगा। ये लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन होगा और फ्लेमिंगो बुक से होगा ये। सबसे पहले द लास्ट लेसन से जो वेरी इंपॉर्टेंट आपके लिए जो क्वेश्चन है वो यहाँ दे रखा है। इसको आपको बहुत ही केयरफुली रीड करना है और इसको लर्न करना है। इसके आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं आपके एग्जाम में इस क्वेश्चन के आने के। फिर दूसरा जो क्वेश्चन है वो भी लास्ट लेसन से ही जुड़ा हुआ है, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है।
उसके बाद में तीसरा क्वेश्चन है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको लर्न करना है। फिर जो अगला चैप्टर है वो लॉस्ट स्प्रिंग, उससे भी ये क्वेश्चन दे रखा है, इसको भी आपको लर्न कर लेना है। उसके बाद में इससे अगला जो क्वेश्चन दे रखा है वो भी इम्पोर्टेंट है। अगला जो क्वेश्चन है describe the life and living of the rag pickers of Seemapuri, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हो सकता है आपके एग्जाम में ये आ ही जाए, तो आपको इसको लर्न करना है। उसके बाद में जो अगला क्वेश्चन है वो डीप वाटर से जुड़ा हुआ है, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक ही क्वेश्चन के आंसर ज़रूर एक होगा, लेकिन कितने क्वेश्चंस हैं ये सारे आपको अच्छे से पढ़ने हैं। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए, और इन सब के आंसर देखो एक ही है, तो कितने प्रकार से अपन क्वेश्चन बना सकते हैं एक ही क्वेश्चन के, वो यहाँ अपने को देखने को मिल रहा है। अगला है रेट ट्रैप, इससे भी एक ही क्वेश्चन के कितने क्वेश्चन बना रखे हैं और वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी आपके लिए, इसका आंसर आपको लर्न करना है। उसके बाद में अगला question, what made the peddler finally change his ways, ये भी इम्पोर्टेंट है, तो इसका भी आंसर आपको लर्न करना है।
रेड ट्रिप चैप्टर से ये एक और क्वेश्चन और दे रखा है यहाँ पे। उसके बाद में इंडिगो जो चैप्टर है उससे ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन दे रखे हैं। इन सबको आपको लर्न करना है। जिन चैप्टर से पिछली बार क्वेश्चंस पूछे गए हैं तो उनसे अब की बार क्वेश्चंस पूछे जाने के चांस काफ़ी कम हैं, इसलिए उनसे यहाँ क्वेश्चन नहीं दे रखे हैं। उसके बाद में अगला है पोइट्स एंड पैनकेक्स, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये भी आपको बहुत ही अच्छे से लर्न करना है। इनकी आपको लिखित में प्रैक्टिस करनी है, लिख लिख के आपको इनको याद करने हैं। उसके बाद में द इंटरव्यू वाला चैप्टर है, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। एक और क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पे जो भी आपकी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसके बाद में गोइंग प्लेसेस चैप्टर से ये। अब जो आपका अगला क्वेश्चन होगा क्वेश्चन नंबर 12 है, वो भी 4 मार्क्स का होगा, 4 मार्क्स का होगा और फ्लेमिंगो बुक से ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। शॉर्ट आंसर टाइप ये क्वेश्चन होंगे। तो सबसे पहले जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ दे रखे हैं वो आपको लर्न करने हैं।
आपके जो क्वेश्चन नंबर थर्टीन है वो सिक्स मार्क्स का आता है और वो स्टांजेज फॉर एक्सप्लेनेशन से संबंधित होता है। तो यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण स्टांजेज दे रखे हैं, तो ये आपकी बुक्स में आपको देखने को मिलेंगे, वहाँ से आप इनको देख सकते हैं। तो सबसे पहले रेफरेंस इसका आपको बताना होता है, फिर कॉन्टेक्स्ट, उसके बाद एक्सप्लेनेशंस। इसी प्रकार ये दूसरा भी यहाँ पे बता रखा है, ये भी आपकी बुक में ही है। Sixty six my mother at sixty six poem है, उससे ये लिया गया है। सबसे पहले रेफरेंस, उसके बाद कॉन्टेक्स्ट, उसके बाद एक्सप्लेनेशन। तो जो भी यहाँ पे बता रखे हैं आपको बुक की हेल्प लेनी है और बुक में इनको ढूंढ करके उसके बाद में इनका जो रेफरेंस और कॉन्टेक्स्ट और यहाँ पे जो एक्सप्लेनेशन दे रखा है इसको आपको अच्छे से देखना है, लर्न करना है। उसके बाद में ए थिंग ऑफ ब्यूटी जो जॉन कीट्स की फेमस पोएम है, इससे यहाँ पे जो स्टांजेस दे रखे हैं इन सबको आपको लर्न करना है।
इसके बाद में ए रोड साइड स्टैंड वाली जो पोएम है उससे यहाँ पे दे रखा है। हिंदी में प्रसंग, संदर्भ और व्याख्या इनको कहते हैं। यही आपको जैसे हिंदी विषय में आप सह प्रसंग जो व्याख्या करते हैं वही आपको इंग्लिश में यहाँ पे करनी होती है। सारे जो भी महत्वपूर्ण। उसके बाद में आंट जेनिफर्स टाइगर्स, ये भी बहुत ही फेमस पोएम है, इससे भी ये यहाँ पे एक्सप्लेनेशन दे रखा है। इनके पोएट या पोएटेस का नाम आपको अवश्य याद होना चाहिए। अगला जो आपका क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 14 और 15, वो 4 plus 4 is equal to 8 marks का होता है। तो long and short answer type questions होते हैं जो कि आपकी पोएम से पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले माय मदर एट 66, ये सारे ही बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं, इनको आपको अच्छे से लर्न करना है। इनके जो भी आंसर दे रखे हैं इनको, और जिस क्वेश्चन के आगे आपको इम्पोर्टेंट लिखा हुआ मिल रहा है उसको तो आपको अवश्य लर्न करना है। सारे ही इम्पोर्टेंट लिखे हुए अपने को कंटिन्यू मिल रहे हैं। जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं वो सारे यहाँ पे मेंशन किए गए हैं। उसके बाद में कीपिंग क्वाइट वाली जो पोएम है उससे भी बहुत ही महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन दिया गया है। उसके बाद में a thing of beauty poem से महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ देखने को मिल रहे हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन जो कि बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 4 भी, ये भी आपको अवश्य लर्न करना है। और जो 5 वाला क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पे, ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है।
उसके बाद में ए रोड साइड स्टैंड से जो जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते हैं वो सारे यहाँ दे रखे हैं। एक जितने भी पोएम्स हैं उनके सेंट्रल आइडिया या फिर थीम को आपको अवश्य लर्न करना है। उसके बाद में आंट जेनिफर्स टाइगर्स, उससे ये सारे के सारे क्वेश्चन इम्पोर्टेंट हैं। अब जो अगला क्वेश्चन है वो आपकी जो सेकंड बुक है विस्टस उससे है। क्वेश्चन नंबर 16 होगा और ये 4 मार्क्स का होगा। तो सबसे पहले जो थर्ड, द थर्ड लेवल वाला जो चैप्टर है उससे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ दे रखा है और इसका आंसर यहाँ दिया हुआ है, इसको आपको लर्न करना है। उसके बाद में एक और क्वेश्चन यहाँ दे रखा है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में द टाइगर किंग वाला चैप्टर, उससे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ दे रखा है, ये तो आपको अवश्य लर्न करना चाहिए। और एक करेक्टर स्केच टाइगर किंग का आपके खुद के शब्दों में अच्छा क्वेश्चन है ये भी। उसके बाद में journey to the end of the earth, उसके बाद में द एनिमी वाला जो चैप्टर है उससे क्वेश्चन पूछा गया है, बहुत ही इम्पोर्टेंट ये भी क्वेश्चन है। उसके बाद में अगला चैप्टर है on the face of it, उससे भी ये अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है।
अगला जो क्वेश्चन होगा क्वेश्चन नंबर 17, वो भी 4 मार्क्स का होगा और शॉर्ट आंसर टाइप ये क्वेश्चन होगा और आपकी विस्टस जो बुक है उससे होगा।
जो अपना आपका क्वेश्चन नंबर 18 है वो 6 मार्क्स का होगा और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे विस्टस बुक से। तो इनको आपको बहुत ही महत्वपूर्ण ये क्वेश्चंस हैं, इनको आसानी से आप लर्न कर सकते हो, लेकिन बहुत ध्यानपूर्वक आपको देखने की ज़रूरत है।